आज के वीडियो में मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ, जैसा कि फ्रेंड्स December का महीना स्टार्ट हो गया है। अगर आप सोच रहे हो विंटर फ्लावरिंग प्लांट्स के सीड्स लगाने का तो फ्रेंड्स उसमें अभी आप काफ़ी लेट हो गए और इनके पौधे अगर आप ग्रो करते हो सीड्स से तो कम से कम 90 डेज़ लगेंगे तीन महीने का टाइम लगा इनसे फूल लेने के लिए। तो आप इनके पौधे जो है अभी कटिंग से भी तैयार कर सकते हो, इनके बने बनाए पौधे नर्सरी में आ चुके हैं। एक पौधा ज़्यादा नहीं फ्रेंड्स, बीस से तीस रुपये का मिल जाएगा। एक पौधे से आप कम से कम तीन से चार पौधे आराम से घर पर आप बना लोगे, वो भी बिल्कुल फ्री में। तो फ्रेंड्स कौन-कौन से पौधे हैं जिन्हें आप अभी कटिंग द्वारा अभी ग्रो कर सकते हो और इनको लगाने का क्या प्रोसेस है, किस तरह से इनको लगाना है फ्रेंड्स, सारा कुछ इस वीडियो में शेयर करने वाली हूँ। तो वीडियो के एंड तक आप बने रहिए। शुरुआत में देखिए मैं रिजल्ट भी आपसे शेयर कर रही हूँ। सब में देखिए फ्रेंड्स कलियाँ भी आ रही है और कुछ कुछ में फ्लावरिंग भी स्टार्ट हो गई है। तो जैसा कि आप देख रहे हो। तो चलिए फ्रेंड्स वन बाय वन देखते हैं कि वो कौन-कौन से पौधे हैं। वैसे तो ढेर सारे हैं फ्रेंड्स, तो मेरे गार्डन में बारह ऐसे विंटर फ्लावरिंग प्लांट्स हैं जिनकी कटिंग मैं आपसे शेयर करने वाले हूँ। कुछ का रिजल्ट देखिए मैं अभी आपको बता भी रही हूँ। जैसा कि देखिए फ्रेंड्स, जब भी हम कटिंग लगाते हैं तो कटिंग को हमें नीचे नहीं रखना है फर्श पे, या अगर आप टेरिस पे जैसे रखते हो टेरिस पे वगैरह नहीं, इस तरह से आप ट्रे ले लीजिए या कोई पॉट हो उसमें आप अच्छे से मिट्टी की एक लेयर बिछा दीजिए, उसको अच्छे से हल्के से पानी से गीला कर दीजिए। और यहाँ पर मिट्टी देखिए फ्रेंड्स, मैंने रेत की मात्रा यहाँ पे ज़्यादा ली हूँ। जैसे कि फ्रेंड्स जैसे पॉट के हिसाब से देखें तो दो पॉट रेत है, एक पॉट मैंने यहाँ पर मिट्टी ली है, थोड़ा सा fungicide powder two is to one का मैंने यहाँ पर रेशो लिया है। इस तरह से जैसे कि देख रहे हो फ्रेंड्स, ये पेपर डिस्पोजेबल है और एक देखिए ये वाला प्लास्टिक वाला। इस तरह के डिस्पोजेबल ग्लास में आप अच्छे से मिट्टी को भर लीजिए, या फिर इस तरह से पॉट हमारे घर में रहते हैं, बेकार का जो सामान रहता है फ्रेंड्स, उनमें भी आप अच्छे से होल बना के उनको भी आप जैसे कटिंग लगाने के लिए गार्डन में यूज़ कर सकते हो। इस तरह से सभी पॉट को हम अच्छे से मिट्टी में रख देंगे फ्रेंड्स, हल्का सा प्रेस करके रखेंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमें जमा देना, थोड़ा थोड़ा हमें गैप भी रखना है। इस तरह से फ्रेंड्स हमें पॉट को जमा देना और पहले ही हमें पानी दे देना है। फ्रेंड्स शुरुआत में मैंने आपसे शेयर किया, इसी तरह से मैंने कटिंग्स को ग्रो किया फ्रेंड्स, तो मेरी कटिंग अच्छे से ग्रो हो गई है। और यहाँ पर देखिए आप, मैंने फंजीसाइड पाउडर लिया है, चाहे तो आप रूटिंग हार्मोन भी ले सकते हो। तो इसमें अगर हम कटिंग लगाते हैं तो हमारी कटिंग मतलब ख़राब होने के कम चांसेस रहते हैं। तो यहाँ पर हम एलोवेरा की पत्ती भी ले सकते हैं। तो सबसे पहले आप देख रहे हो फ्रेंड्स, ये है पिटूनिया। ये डबल पेटल वाला पिटूनिया है, ये फोर्टी रुपीज़ का नर्सरी में मिल जाते हैं इसके पौधे। और फ्रेंड्स ये सिंगल पेटल वाले, तो इसके फ्लावर मैंने कट कर दिए क्योंकि अभी हमारे यहाँ लगातार बारिश हो रही थी। फ्रेंड्स ये वाले पौधे तीस से चालीस रुपये में नर्सरी में मिल जाते हैं। तो आप एक पौधा भी लाते हो तो एक पौधे से आप तीन से चार पौधे आराम से अभी बना सकते हो। तो देखिए फ्रेंड्स, इसकी कटिंग में यहाँ से ऐसे टिप की कटिंग को ले रही हूँ। तो फ्रेंड्स ये जो पौधा है काफ़ी अच्छे से ये फैलता है। तो ऊपर ऊपर के टिप की कटिंग को अगर हम ले लेते हैं, उन्हें लगाते हैं तो काफ़ी अच्छे से वो ग्रो भी हो जाती है। देखिए इस तरह से हमें कटिंग को ले लेना है चार से पाँच इंची की और सॉफ्ट फूड कटिंग होती है फ्रेंड्स तो ये बहुत अच्छे से मैं इसमें एल फंजीसाइड पाउडर इसलिए भी लगा रही हूँ फ्रेंड्स जैसे एलोवेरा जेल ताकि ये हमारी जो कटिंग है मतलब ख़राब ना क्योंकि अभी बारिश के दिन भी चल रहे हैं हल्की हल्की बारिश भी हो रही है तो कटिंग ख़राब ना हो इसलिए भी मैं इन सब में जो है फंजीसाइड पाउडर लगा रही हूँ फ्रेंड्स। वैसे तो ज़रूरत नहीं है पर मैं प्रिकॉशन के तौर पे लगा रही हूँ। और ये देखिए और भी मेरे पास में कई कलर्स के जैसे पिटूनिया है तो उनको भी मैं लगा दे रही हूँ। तो इस तरह से फ्रेंड्स देखिए हल्का हल्का हमें प्रेस करना है और मिट्टी जो रहती है फ्रेंड्स हमें वेल्डन तैयार करनी है। अगर आपके पास में रेत ना हो तो आप कोकोपीट भी मिला सकते हो, चावल हल्स भी मिला सकते हो या फिर थोड़ा सा उसमें आप वर्मी कंपोस्ट भी डाल के इस तरह से हमें बस मिट्टी वेल्डन तैयार करनी होती है। नेक्स्ट है फ्रेंड्स सैल्विया। तो सैल्विया भी को भी जो है सीड से ग्रो किया जाता है और फ्रेंड्स इसके भी पौधे तीस तीस रुपये में नर्सरी में मिल जाते हैं। तो एक पौधा भी अगर आप ले लेके आते हो तो इस पौधे से भी आप दो, तीन या चार पौधे भी आप बना सकते हो। तो इसकी साइड वाली ब्रांच को आप, आपको लेना है। देखिए इस तरह से साइड ब्रांच भी ले सकते हो या फिर ऊपर की टिप की ब्रांच फ्रेंड्स, और इस तरह से नीचे की पत्तियों को हटा देना। और ये जो सारी कटिंग्स देख रहे हो फ्रेंड्स, जैसे साल्विया की कटिंग जो है दस दिन में ही इसमें रूटिंग स्टार्ट हो जाती है। पिटूनिया में कम से कम पंद्रह दिन का समय लगता है, पर सैल्विया में जल्दी ही रूटिंग स्टार्ट हो जाती है। इस तरह से देखिए कटिंग को लेना है और सब में जो है फ्रेंड्स मैं फंजीसाइड पाउडर लगाते जा रही हूँ, क्योंकि अभी बारिश के दिन भी चल रहे फ्रेंड्स, बादल भी है, इस वजह से मैं लगाते जा रही हूँ। नेक्स्ट फ्रेंड्स हम कैलेंडुला को भी अभी कटिंग द्वारा इनके कई सारे पौधे बना सकते हैं। ये भी हमारी कटिंग एक महीने के अंदर तैयार होके ये फ्लावरिंग पर भी आ जाएगी फ्रेंड्स। ये देखिए इसकी सीडलिंग मैंने करी थी तो ये डेढ़ महीने बाद का रिजल्ट है फ्रेंड्स, और इसको मैंने रिपोर्ट किया, पर अभी बारिश के कारण देखिए इनकी हालत कितनी ख़राब हो गई है। कुछ तो फ्रेंड्स ये गल गए हैं पौधे। तो देखिए फ्रेंड्स दो पौधे मैंने नर्सरी से ला लाए थे, ये देखिए तो इसके इस तरह से मैं ये साइड से ब्रांच को कट करके इसे मैं लगा दूंगी। कैलेंडुला की कटिंग जो है फ्रेंड्स मैंने पिछले साल भी ग्रो करी थी और इसकी कटिंग दस दिन के अंदर ही ग्रो हो जाती है, बहुत जल्दी इसमें रूट्स आ जाते हैं फ्रेंड्स। देखिए इस तरह से इनको हमें लगाते जाना है और हल्का हल्का सा हमें प्रेस भी करते जाना है। और देखिए फ्रेंड्स ये है जाफरी गेंदा, कई सारे गेंदे की अभी वेराइटीज़ आई हुई है फ्रेंड्स, और इसके पौधे जो है नर्सरी में बीस से पच्चीस रुपए में ही मिलते हैं, बहुत ज़्यादा महंगे भी नहीं मिलते फ्रेंड्स। तो इसके देखिए हम इस तरह से टिप वाली ब्रांच को ले लेंगे, ये देखिए फ्रेंड्स इस तरह से, और नीचे की पत्तियों को हम हटाते जाएंगे। और इसमें भी थोड़ा सा मैं फंजीसाइड पाउडर को ले रही हूँ फ्रेंड्स, चाहे तो आप रूटिंग हार्मोन भी ले सकते हो या फिर एलोवेरा जेल उसमें भी डिप करके, या फिर फ्रेंड्स इसकी जगह आप हल्दी भी ले सकते हो। नेक्स्ट है फ्रेंड्स टोरोनिया, जिसे इसे भी सीड से ही ग्रो किया जाता है। इसके सीड अपने आप ही गिरते हैं तो इसके ढेर सारे पौधे बनते जाते हैं। तो फ्रेंड्स अगर ये भी पौधा अगर आपके पास हो या फिर कहीं से आपको इसकी कटिंग मिल जाती है, क्योंकि येलो वाला कलर ये बहुत रेयर है फ्रेंड्स, ये वाला येलो कलर बहुत कम देखने को मिलता है। या किसी के पास हो तो इसकी कटिंग आप लाकर इसके भी पौधे अभी आप बना सकते हो। देखिए इस तरह से आपको ब्रांचेस लेना है, बहुत पतली पतली और सॉफ्ट कटिंग है। इस तरह से आप डबल वाली ब्रांच को फ्रेंड्स लगाते हो तो इसके चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। ये वाले जो डबल ब्रांचेस वाली कटिंग है बहुत जल्दी इसमें रूटिंग स्टार्ट हो जाती है। इस तरह की ब्रांचेस भी आप ले सकते हो और इनको इस तरह से लगा देना है। फ्रेंड्स मिट्टी गीली होने के कारण मैं इनको अभी पानी नहीं दे रही हूँ फ्रेंड्स। और यहाँ पर देखिए पैंजी, पैंजी भी विंटर सीजन का बेस्ट फ्लावरिंग प्लांट होता है, इसे भी सीड से ग्रो किया जाता है फ्रेंड्स। तो सीड से अगर अभी हम ग्रो करते हैं इन्हें तो फ्रेंड्स कम से कम तीन महीने का टाइम लग जाएगा इसमें फ्लावरिंग होने के लिए। अगर अभी हम इसके बने बनाए पौधों से अगर कटिंग लेकर इसकी कटिंग तैयार करते हैं फ्रेंड्स तो एक या डेढ़ महीने में ही इनमें जो है फ्लावरिंग स्टार्ट हो जाएगी और हमारे काफ़ी बढ़िया जो है टाइम बच जाएगा और पौधे भी अच्छे हेल्दी से रेडी हो जाएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स इस तरह से हमें टिप की कटिंग को लेना है पैंजी की और देखिए इस तरह से हमें लगाते जाना है। और फ्रेंड्स यहाँ पर अब जब मिट्टी हमारी हल्की सी गीली है तो मैं स्प्रे बॉटल से हल्का हल्का ही इन पे पानी स्प्रे करूँगी। नेक्स्ट है फ्रेंड्स डायंथस, डायंथस को भी सीड से ही ग्रो किया जाता है। और फ्रेंड्स इसके देखिए मैंने ढेर सारे अभी पौधे लाए थे नर्सरी से, इसका वीडियो भी मैंने आपसे शेयर किया था। तो इस भी प्लांट की देखिए इस तरह से आप टिप की ब्रांच भी ले सकते हो, साइड ब्रांच। इसकी जो ब्रांचेस होती है फ्रेंड्स काफ़ी पतली पतली होती है और बहुत ज़्यादा मोटी भी नहीं, फिर भी फ्रेंड्स ये ग्रो हो जाते हैं और काफ़ी जल्दी इसमें रूट्स बनाते हैं। फिर भी इनमें फ्रेंड्स जड़ें बनने में कम से कम पंद्रह दिन का टाइम तो लग ही जाता है। और इसमें भी एक से डेढ़ महीने बाद आप देखोगे इसमें कलियाँ और इसमें भी जो है फूल आना चालू हो जाएंगे। तो जितने भी कलर्स हैं आपके पास में उस उन वो उन सभी कलर्स के आप दो दो तीन तीन अभी कटिंग्स भी लगाते हैं तो उतने ही पौधे आपके पास में तैयार हो जाएंगे। इन पेशेंट्स को भी सीड से ही ग्रो किया जाता है फ्रेंड्स। पर अभी आप जो है इनके पौधे आपके गार्डन में हो या फिर नहीं भी हो फ्रेंड्स तो अभी आप नर्सरी से लेकर आइए। थर्टी रुपीज़ में इसके एक भी पौधा आप लेकर आते हो तो एक पौधे से आप इसके फ्रेंड्स बीस से तीस पौधे आप तैयार कर सकते हो। इसके मैंने ढेर सारे पौधे तैयार करे हैं फ्रेंड्स, इसके डी I Y planters में मैंने लगाए हैं और किसी वीडियो में आपसे मैं शेयर करूँगी। तो देखिए फ्रेंड्स इस तरह से, और इसकी जो ब्रांचेस होती है काफ़ी फ्लेशी होती है फ्रेंड्स, इसमें बहुत ज़्यादा पानी भरा होता है इनकी ब्रांचेस में, तो हमें पानी का इसमें विशेष ध्यान रखना है जब भी हम इन पेशेंट की कटिंग लगाते हैं, पानी हमें बहुत कम देना है। और फ्रेंड्स अभी विंटर सीज़न है तो अभी पानी बहुत जल्दी भी इसका सूखता नहीं है। नेक्स्ट आप देख रहे हो फ्रेंड्स ये है दहलिया। तो दहलिया को भी सीड से ग्रो किया जाता है फ्रेंड्स। इसके पौधे देखिए मैंने दो लेकर आई थी, तो इस भी पौधे से हम दो से चार पौधे घर पर ही अभी हम तैयार कर सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स ये मैंने सीडलिंग लगाई थी तो ये डेढ़ महीने बाद का रिजल्ट है। तो जैसे सीड से हम ग्रो करते हैं तो फ्लावरिंग आने तक फ्रेंड्स अभी इसमें और डेढ़ महीने का टाइम लग जाएगा। तो यहाँ पर हम फ्रेंड्स इन्हें कटिंग से भी अभी हम तैयार करते हैं। तो फ्रेंड्स कम से कम हमारा डेढ़ महीने के बाद तो ये एक महीने में तो कटिंग हमारे अच्छे से ग्रो हो जाएगी और डेढ़ दो महीने में ये फ्लावरिंग पर भी आ जाएगा। इस तरह से हमें दहलिया की कटिंग को लेना है।
फंजीसाइड पाउडर में इस तरह से डिप करने के बाद में फ्रेंड्स इसे इस तरह से लगाते जाना। इसके पौधे जो है नर्सरी में काफ़ी महंगे आते हैं फ्रेंड्स, सिक्सटी रुपीज़ से लेके वन फिफ्टी तक मिल जाते हैं। नेक्स्ट है फ्रेंड्स ये है डॉग फ्लावर, जिसे एंटीरिनम भी बोलते हैं और इसके फूल मैंने कट कर दिए थे फ्रेंड्स, क्योंकि हमारे यहाँ अभी बारिशें लगातार बारिशें हो रही है तो इसके फ्लावर मैंने कट कर दिए थे ताकि इसमें किसी भी तरह का फंगस ना लगे। तो देखिए इस तरह से हमें साइड ब्रांच को कट करके लेना है और डॉग फ्लावर को भी अभी हम कटिंग द्वारा इनके पौधे हम बनाते हैं फ्रेंड्स। तो ये एक से डेढ़ महीने में ही हमारे पास में ढेर पौधे रेडी भी हो जाएंगे और ये फ्लावरिंग करना भी स्टार्ट करेंगे। नेक्स्ट है फ्रेंड्स ये है नॉस्टेशियम। नॉस्टेशियम को भी सीड से ही ग्रो किया जाता है फ्रेंड्स। ये सारे जो पौधे देख रहे हैं इसे मैंने सीड से ही बनाया, पर इसके सीड मैंने अक्टूबर महीने में ही लगा दिए थे, नौ अक्टूबर नवंबर में। और अभी इनके भी प्लांट्स आपके पास में हो तो इनके आप कटिंग लेके इन्हें भी लगा सकते हो। ये जो पौधा आप देख रहे हो फ्रेंड्स ये है गजानिया। गजानिया भी कई सारे कलर्स में आता है और वेराइटीज़ में फ्रेंड। इस भी प्लांट को सीड से ही ग्रो किया जाता है और यहाँ पर इसे हम कटिंग से नहीं फ्रेंड्स डिवाइड करके इसके हम एक से दो, दो से चार अभी हम पौधे बना सकते हैं। अगर एक भी पौधा हमारे पास में फ्रेंड्स रहता है तो हम एक से इनके कई सारे पौधे अभी हम बना सकते हैं फ्रेंड्स, क्योंकि इनका अभी ग्रोइंग पीरियड है तो इसमें इनके हंड्रेड परसेंट चांसेस होते हैं लगने के। देखिए फ्रेंड्स मैंने फ्लॉक्स के सीड लगाए थे, इसे लगाया अभी एक महीने का टाइम हो रहा है फ्रेंड्स। अभी बीच में बरसात भी हो गई, बरसात के कारण देखिए काफ़ी ख़राब ये मेरी सीडलिंग हो गई। अभी इन्हें कम से कम दो महीने तो लग ही जाएंगे बड़े और फ्लावरिंग करने में। तो इस तरह से फ्रेंड्स देखिए ये जो मैंने कटिंग्स ग्रो कर दी थी, देखिए इसमें भी फूल आ रहे हैं, आप देख रहे हो। और देखिए फ्रेंड्स ये गेंदे की कटिंग लगाई थी, इसमें भी देखिए छोटी छोटी कली आपको नज़र आ रही होंगी फ्रेंड्स। तो एक से डेढ़ महीने पे ये हमारे सारे पौधे फ्लावरिंग पे आ जाएंगे, हमारे पास में ये फ्री में पौधे बनके रेडी हो जाएंगे। वैसे तो कई सारे पौधे हैं फ्रेंड्स, जेरेनियम है, वर्बिना है और भी ढेर सारे पौधे हैं जिन्हें हम सीड से ग्रो करते हैं। तो सीड से ग्रो करने के बजाय इस तरह से हम इन्हें कटिंग द्वारा अभी भी हम इनके ढेर सारे पौधे तैयार कर सकते हैं। बस इन्हें नर्सरी से हमें लाना है, ज़्यादा महंगे भी नहीं, तीस से चालीस रुपये में मिल जाते हैं। तो फ्रेंड्स इन्हें हमें टोटल शेड में रखना है और अभी सर्दियों के दिन है तो पानी जल्दी से सूखता नहीं, एक हफ्ते के बाद ही आप इनमें पानी दिया करें फ्रेंड्स। एक मतलब पाँच से छः दिन बाद इनमें आप वाटरिंग करिए तो आपकी कटिंग काफ़ी अच्छे से ग्रो हो जाएगी। तो मेरी ये आज की जानकारी फ्रेंड्स आपको कैसी लगी तो मुझे कमेंट करके आप ज़रूर बताइए और मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलती हूँ फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में और मेरा ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत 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 धन्यवाद। Bye friend, take care.